वेलकम टू प्रूरा आर्ट आज में आपको बॉर्ड किस सरा से कलेरिंग करना है वो में आपको बताने वाले हूँ आपको लेते वक्त फर्स डार्क कलर लेना है डार्क कलर से फर्स्ट आप बॉर्डर कीजिए कि यहां से आपको पूरा आउटलाइन करके लेना है कर वाइज आप प्रॉपर कीजिए यहां से करना आपको यह बॉड़ी पार्ट है यहां पर आपको वाइट ही रखना है थोड़ा थिक रखिये बॉर्डर यह आप लाइन्स पी क्लिए रखिये थोड़ा बॉर्डर करने के बाद आपको यहां पर थिकने से रखना है उसके बाद आपको लाइट प्राउन पला लेना है और उसे हलका सा मॉल्च करना है अपर से भी आप ले सकते हैं आप ले सकते हैं पर हलका सा डाक कले यूज़ कर रही हूँ उसके बाद आपको लाइट ब्राउन यूज़ करना है मर्जिंग के लिए आपको पहले एक एक पार्ट कम्प्लीट कर लेना है यहां पर भी आपको ब्राउन कलर ही देना है बड़ आप फर्स्ट एक पार्ट कम्प्लीट कीजिए उसके बाद सेकेंड कीजिए यहां पर आपको डाउन कलर लेना है और यहां पर आपको डार्क रखना है यह जो लाइन से यहां आपको डार्क करना है यहां पर आपको पार्क कीजिए अलका सा ब्राउन आपको यह अभी राउन कलम आड़ करना है अलका सा मर्ज करके अभी यहां पर लाइट ब्राउन अभी यह मैंने कंप्लेट कर लिया है नेक्स्ट पार्ट आपको बताऊंगी मैं अभी यहां पर हलका सा रेट कला यूज करना आपको हलका सा यूज कीजिए ज्यादा ना कीजिए अभी यह आपको कंटेन्यू दिख रहा है पार्ट ओवल शेप नहीं दिखाई ले रहा है आपको यह रफ नहीं करना है अदर्वाइस आपका कलरिंग अच्छे से नहीं बैट पाया है यूज कीजिए यहां पर यहां पर मैं अभी पिंक कलर यूज करें आपको इलका सा लाइट लाइट कांटिनीव करना है कि उसके बाद आप थोड़ा सा यलो कलर भी यूज कर सकते हो यह मैं यलो हलका सा यूज करना है आपको ज्यादा नहीं आईव मैं डाग ग्रे कलर यूज करें आगे तक थोड़ा लेना आपको और उसके बाद लाइट क्रें कि यहां पर आप हलका सा गरी कलर यूज कर सकते हो हलका सा यूज करना है यहां पर नीचे भी आपको ब्राउन कलर यूज करना है अब यहां पर ब्रांच कलर कर रहे हूं सेम कलर रहता है इसलिए आपको हलका सा यहां पर ग्रे कलर यूज करना है उसके अंदर मैं आपको बताऊंगी किस तरह से यूज करना है फर्स्ट आपको यह पॉड़र करके लेना है डाप ग्रे यूज करना है अपको अंदर ताकि वो ब्रांच लगे उसके बाद आगे आपको मर्ज करना है अभी आपको यहां पर ब्लैक आउट लाइन करके लेना है लगे करते कांटिने मुठीव यहां पर मैं भी दिखा रहे हूं यह अल्मुस्ट कम्प्लीट हो गया है यहां पर यह वीडियो कम्प्लीट हुआ है यह मैंने बर्ड बनाया है अगर यह वीडियो मेरा अच्छा लगा हो तो लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले बाई केट्स